नमस्कार, News World India देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सृष्टि राय। Bulletin की शुरुआत करते हैं Chhattisgarh की बड़ी खबरों के साथ, जहां रायपुर बीजेपी कार्यालय एकात्म परिसर में रविवार को बीजेपी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रीपा योजना के तहत शराबियों को चखना बेचने का आरोप लगाया है। जहां बीजेपी ने आरोप लगाया है कि सरकार महात्मा गांधी के नाम पर शुरू रीपा योजना के तहत शराबियों को चखना बेच रही है। वहीं भाजपा ने चखना पैकेट के इस वीडियो को अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर भी ट्वीट किया है। चखना पैकेट में Chhattisgarh शासन का लोगो ने बना हुआ वहां पर लोगो देखा है। वहीं इसमें पानी पाउच और ग्लास को फ्री बताया गया है। आपको बता दें कि भाजपा के सोशल मीडिया सह संयोजक ने कहा है कि Chhattisgarh सरकार महात्मा गांधी ग्रामीण औद्योगिक पार्क यानी कि रीपा योजना में स्वयं सहायता समूह की महिलाओं से शराबियों के लिए स्पेशल चखना पैकेट बनवा रही है। इसमें प्लास्टिक ग्लास के अंदर एक पानी पाउच का पैकेट और नमकीन चखना का पैकेट डाला गया है। वहीं अगली खबर की बात करें, जहां Chhattisgarh में परिवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी की टीम ने फिर छापेमारी की है। रायपुर, रायगढ़ और दुर्ग भिलाई में सट्टा कारोबार से जुड़े आठ लोगों के घर पर छापा मारा गया है। इस दौरान रायपुर में तीन जगहों यानी कि वॉल फोर्ट सिटी, स्वर्ण भूमि और आकोशा रत्न में रेड मारी गई है, जहां पर आकोशा रत्न में रहने वाले ज्वेलरी और पेट्रोल पंप संचालक के दो ठिकानों पर दबिश दी गई है। सीआरपीएफ के जवानों के साथ ईडी की टीम कारोबारी के निवास में पहुंची है, जहां भिलाई के फरीदनगर निवासी ट्रांसपोर्टर के यहां भी कार्रवाई की गई है। दुबई से पैसों के हवाले का लिंक मिला था। भिलाई स्थित सूर्य विहार कॉलोनी में दिलीप चंद्राकर के घर पर भी ये छापा मारा गया है। वहीं अगली खबर की बात करें तो भाजपा के पूर्व विधायक को जान से मारने की धमकी नक्सलियों ने भोजराज को बताया। वहीं आरएसएस का एजेंट कांकेर जिले के अंतागढ़ विधानसभा से भाजपा के पूर्व विधायक और जनजाति सुरक्षा मंच के प्रदेश संयोजक भोजराज ने नक्सलियों से जान से मारने की धमकी बताई है। इसे लेकर नक्सलियों ने एक प्रेस नोट भी जारी किया है। इसमें पूर्व विधायक पर धर्मांतरण के नाम पर आपस में लड़ाने और क्षेत्र में दंगे भड़काने का आरोप लगाया गया है। जी हां, इसके साथ ही नक्सलियों ने पूर्व विधायक को आरएसएस का एजेंट बताते हुए जन अदालत में सजा देने की बात कही है। इसके साथ ही नक्सलियों के उत्तर बस्तर डिवीजन के सचिव सुखदेव कोड़ो की ओर से जारी किए गए पर्चे में पूर्व विधायक नाग पर आदिवासियों में दरार पैदा कर समाज में विभाजन करने का षड्यंत्र रचने का आरोप भी लगाया गया है।
साथ ही आदिवासी समाज को त्याग कर हिंदू धर्म में शामिल होने के लिए उकसाने की बात भी कही गई है। नक्सलियों ने कहा है कि मृत्यु के पश्चात कब्रिस्तान सबका संवैधानिक अधिकार है, वहीं हर धर्म को कब्रिस्तान नसीब होने का अधिकार संविधान देता है। वहीं अगली खबर में Chhattisgarh स्टेट कमीशन अपना प्रतीक चिन्ह यानी कि लोगो बदलने की तैयारी में है। जी हां, आयोग ने इसके लिए प्रदेश भर के टेक्निकल एजुकेशन संस्थाओं के साथ ही कॉलेजों को भी अपना पत्र दिया है, जिसमें उन्हें कॉलेज स्टूडेंट्स से नया लोगो बनाने के लिए कहा गया है। छात्रों के दिए गए सैंपल का सिलेक्शन किया जा रहा है। इसमें बेस्ट लोगों को बनाने वाले स्टूडेंट्स को पांच हजार रुपए का पुरस्कार दिया जाएगा। वहीं प्रतीक चिन्ह बनाने के लिए आयोग ने कड़े नियम और शर्त भी रखे हैं। स्टूडेंट्स को आयोग ने लोगों को बदलने की योजना के बारे में भी बताया कि आखिर ये लोगों को क्यों बदला जा रहा है। इलेक्शन कमीशन ने प्रदेश के आईआईटी यानी कि एनआईटी और ट्रिपल IT engineering और डिप्लोमा कॉलेज, आईटीआई के अलावा डिग्री कॉलेज स्टूडेंट्स ने बनाए गए लोगों को कॉलेज स्तर पर सेलेक्ट करने को कहा है। Chhattisgarh की खास Bulletin में फिलहाल के लिए बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए News World India. धन्यवाद।